मोधी जी को दस लेटर लिखता हूँ जब अकल बट रही थी मोधी जी लास में थे अकल उनके काम आई नहीं क्योंकि आठ सो करोड का बिले ट्रेवल का उनको यह नहीं मालूँ वीडियो कान्फरेंसिंग होती है सरदार वल्लब भाई पटेल कांगरेस के ट्रेजरार थे तोनेशन लेते थे जैसे लोग अवें ऐसे ही पहले थे लोग न उड़ा दिया रहे तो बड़े पैसे कमा रहा है उनके कानों तक बात पहुची वला भया मैं पैसे ने लेता मीटिंग बुलाई पूचा वह यह पैसे कमा के आदमी क्या करता है अजी करता है क्या है मकान बनवाता है बोले मैं वचन देता हूँ मैं कोई मकान नहीं बनवाऊंगा आप सबसे मेरी गुजारिश है आप मुझे सरदार वल्लब भाई पटेल के मकान का एड्रेस दे दो दिल्ली में, बंबई में, महाराश में, गुजरात में उस बन्दे ने आदे कमरे का मकान नहीं बनवाया मोधी जी उनकी मूर्ती पे 6,000 करोड खर्च करक्या है हम बनाने में समर्थ हैं ओरडर गया चाईना को किसलिए ये मूर्ती मोधी जी ने बनवाई थी मोधी जी कुतुब मिनार की जगे मोधी मिनार बनवाओ, टाज महल की जगे मोधी महल बनवाओ, भारत माता की मूर्ती बनवाओ, माउंट एवरेस पे पबलिक के पैसे बरवाद करने तो शर्मा जी से पूछो कहां आपको जनादेश है की अब 6,000 करोड की मूर्ती बनाओ गए, क्या पिछले 72 साल से हम बिना मूर्ती के जिंदा नहीं है, सरदार पटेल ने अपने जिंदगी में एक आदमी की जिंदगी बरवाद नहीं की, उनकी मूर्ती ने 30 गावों के 10,000 लोगों की जिंदगी बरव कर दिये, कैलकुलेशन करके भेजा, शर्मा जी, मैंने का जी, ये मेरी कैलकुलेशन है, 137 साल लगेंगे, इस मूर्ती की कौस्टी कवर करने में, नहीं जी, ये टूरिस सर्किट है, टूरिस सर्किट के वह ही नहीं, सिंगापुर छोटा सा है, इंडिया इतना बड़ा है, स दूसरा कुली आएगा नहीं, बोला सिंगापुर में ऐसा टेंशन नहीं है, लक्षमी जी चाहिना से, गनेश जी चाहिना से, होली की पिछकारी चाहिना से, दिवाली की लड़ चाहिना से, चाहिना की होती है, दिवाली हमारा होता है, दिवाला, 700 करोड कमा के जाता है, रक रफ्जाबंदन की वो भी चाहिना से आ रही है, सरदा जी हमारे बच्चे कहाँ जाएंगे? सरदा जी बैठे देदे, सरमा जी हम खाली बच्चे पेदा करेंगे, वाकिसब चाहिना से आएगी, बच्चे पेदा करने वाली इंडियन चलेगी या वो भी चाहिना से आएगी आपको कुछ आइडिया नहीं है मनुष जीवन इस धर्ती पे सिर्फ सौ साल बचा है प्रकरती को वन मिलियन येर्स दस लाक साल लगे थे वायू मंदल में सी ओ टू का लेवल टू अंड़ेड पीपियम करने में आदमी ने ट्वेंटी कर दिया है तीन साल से साउथ अफरीका में बरसात नहीं हुए है जो खिलाड़ी गहते भईया बाहराजा टॉइलेट में पानी नहीं है हिमाले के गलेशियर पिगल चुके है राजस्थान में ताप्रम 54 डिग्री सेंटी ग्रेड बी एस एफ के जवान रेट मे पापर भून रहे थे लाटूर मराटवाड़ा महारास्ता सो एकड का मालिक घर पे ताला लगा के जा रहा है भाईया कहां जा रहा है कहँए शुगर मिल में जाडू मारूंगा क्यों पुछी सो एकड का क्या कहूं बरसात हुई नहीं पानी है नहीं पिछले साल जब साथ हमारा फंक्षन खराब ना कर दे तो उन्होंने सिल्वर आयोडाई डिस्प्रे करा के बादलों में आर्टीपिशल रेंड कराई थी महारास्ता गॉर्मेंट ने कल तीस करोर अलोट के आर्टीपिशल रेंड के लिए हम कुछ जानना नहीं चाहते समुंदर का लेवल सारे तीन फूट बढ़ेगा लाखों लाख केरल के लोगों को कहां बसाओगे हवा की बार नहीं कर रहा हूं आर्टीक की बरफ पिगल चुकी है जब आग लेगेगी जब कुवा खोदोगे बहुत सारे आप मैं आता हूं जंतर मंतर जो नई पीड़ी है उसे तीनी बार करती है म कित मुझे क्या तुम्हें क्या हमें क्या गोर्मेंक का काम है हम दुनिया में सबसे उलटे क्यों है सुईडन ने कल हंदे डॉलर का सर्चाज लगाया यहाय ट्रैवल पे फिंलेन्न Помहें कर दिया कोई हवाई जास से नहीं जाएगा योख में कारबन क्रेडिट एविएशन क लिए पूरे साल आप एक स्नाफ फ्लाइट नहीं ले जा सकते हैं क्यूं? जो हवाई जाता से गाता है पचास गुना ज्यादे इंदेन करता है, पचास गुना ज्यादे प्रोडुंशन फेलाता है, हम दुन्या में उल्टे क्यों है, दर्ती गरम हो रही है, सब्सके ज्यादे हमारे देश पर पड़ेगा मैं बता चुका हूँ ऐसा कहीं भी नहीं है नुकलियर बेंड कर दिया थ्री माइल आइलेंड एक्सिडेंट अमेरिका में तीस साल से वहां कोई ओडर नहीं है जर्मनी ने बेंड कर दिया स्वीडन ने कर दिया आप गूवल पर जाओ चैरनोबिल टाइप करो C-H-E-R-N-O-B-L-E दुनिया की सबसे महंगी इमारत युकरेन में बन रही है जब इससे महंगी इमारत आज तक बनी नहीं नुकलियर एक्सिडेंट को कवर करने को हम नुकलियर के पीछे भाग रहे हम एयर ट्रेवल के पीछे भाग रहे है मैं क्या क्या आप जाके कह सकते हो बहिए बताओ यहां कितना रेडियेशन है हमारे यहां ऐसा कोई नियम नहीं है रभी शंकर फ़ाइब परसनली आके मिलना अभी मेरे लड़के की साधिय में परसनली मिलू हम लोग कॉस्ट रेडियेशन लगानी है मैं उनके पास गया टावर वालों के प बूरो डॉकुमेंट है मेरे पास जैपूर और बंबई जबसे यह टावर लगी छे लोग कैंसर से मर गए कोई जानना ही नहीं चाहता रियल्थी ना जो टॉप पे लोग है उनको कुछ अकल नहीं है ऐसे लोग रिकूरूट करें मैं जाता हूं बताने मैं आयाइटी से गरीब देश का पैसा तीन साल का बच्चा रोड पे पैन बेच रहा है अरे छे हजार क्रोड़ों हमें आजाद हुए आज सतर साल हो गए दुनिया के चालिस परसें असिक्षित मेरे देश में रहते हैं क्यों हमने कुछ किया ही नहीं है रिश्यन रिवोलूशन हुआ था क् पच्ष्मन प्रतिशत कुपोशित बच्चे मेरे देश में रहते हैं क्यों आदमी मा के पेट से होगा पैदा होगा क्या आम के पेट पे लगेगा 52% फीमेल आर एनिमी नई पीडी स्वस्त कैसे पैदा होगी गुड़गाओं में रहता हूं 40s hospital में एनिमया क्लीनिक में तीन से पांच ग्राम खुन है इस पर कौन काम करेगा कोई मेरे चुप करा देते हैं सर्मा जी यह discussion है क्यों नहीं है खाली हम नीरव मोदी discuss करते रहें मैं आपको मलेशिया का बताता हूं एक आदमी ने अख़वार में पढ़ा कि हमारी government पे इतना लोन है ordinary आदमी कोई बड़ा celebrity नहीं था उसकी cutting लेके वो घर घर गया लोगों को बताया चंदा इखटा किया मिनिस्टर को दे के आया कि भई ये लोन उतारो government का है हमें नीरव मोदी सरकारी पैसा लेके भाग गए में हुल्चोक सी सरकारी पैसा कितना अंतर है हमें मलेशिया का ordinary आदमी चंदा इकटे करके लाया है लोगों से और government का foreign loan उतारा यही मैं खहरा हूं इसको आगे बढ़ाओ मुझे रोक लेते हैं लोग अभी मैं डरता नहीं हुगा ही मैं नहीं PD को बताना मेरी duty है मनुष जीवन इस धरती पर सिर्फ सो साल बचा है हमको इस पर बात करनी चाहिए अभी 200 countries के लोग आये थे greater noida में meeting थी देड़ डिगरी temperature बढ़ेगा धरती का Trump बहार हो गया अमेरिका का प्रेसिडेंट क्योंकि उसे पैसा देना पड़ता solar लगाने के लिए अब दो डिगरी बढ़ेगा ना हमें खाना मिलेगा ना पानी मैं चाहता हूं आप लोग मेरी बात सुनो ये scientific facts हैं कोई मेरी अपनी बनाई बात हैं नहीं है हरे को पूरी मनुष्की स्रश्टी इस धरती से खतम होने के एक अगार पर है यदि हमने कोई action नहीं लिया धन्यवाद